Welcome to lecture of discrete structures. इस लेक्चर में हम proofs के टॉपिक को कवर करेंगे कि इसकी कौन कौन सी टाइप्स हैं, हम उनको विद एग्जांपल समझने की कोशिश करेंगे। तो जो हम proof कवर करेंगे उनमें हमारे पास है direct proof, indirect proof. Indirect proof को contraposition भी कहा जाता है या proof by contraposition, और नंबर थ्री पे है proof by contradiction. तो हम इन तीनों proofs को डिफाइन करेंगे कि ये होते क्या हैं और विद एग्जाम्पल समझेंगे कि हम इनसे किस तरह से proof करते हैं किसी भी स्टेटमेंट को, यानी कंडीशनल स्टेटमेंट को proof करने के लिए ये वाले proofs यूज होते हैं। तो सबसे पहली चीज आपने याद रखनी है कि आपको पता है किसी भी चीज को रिप्रेजेंट करने का जनरल वे होता है। तो यहां पे बताया गया कि अगर देखें इस तरह से लिखा है n equal to two k, तो कहा गया किसी भी इंटीजर को अगर आपने इवन रिप्रेजेंट करना है तो हम n equal to two k करके कर सकते हैं। इसका मतलब है कि अब इस टू के है ना, k में आप कोई भी इंटीजर पुट करें रिजल्ट हमेशा इवन ही रहेगा। और इसी तरह अगर हमने किसी को ऑड जो है वो जनरल रिप्रेजेंटेशन ऑड में करनी है किसी भी की भी, तो वो हम कर सकते हैं टू के प्लस वन, यानी इस के के अंदर आप कोई भी वैल्यू पुट कर दें, कोई भी इंटीजर पुट कर दें, जो हमारा रिजल्ट है वो हमेशा ऑड ही रहेगा। तो एंड पे ये यहाँ पे बताया गया है कि कोई भी इंटीजर होगा वो या तो इवन होगा या ऑड होगा। ऐसा नहीं होगा कि हम उसको कह रहे हो कि वो इवन भी है और वो ऑड भी है। तो अब स्टार्ट करते हैं हमारा direct proof से कि direct proof होता क्या है। सबसे सिंपल proof जो है वो direct proof ही है। इसमें क्या करना होता है, पी इंप्लीकेशन क्यू। आपको पता है पी इंप्लीकेशन क्यू यानी ये कंडीशनल स्टेटमेंट होती है, इफ पी देन क्यू से यूजुअली इसको रिप्रेजेंट किया जाता है। तो इसको एग्जाम्पल से समझते हैं क्या है। हमने इसमें ये करना होता है पी इंप्लीकेशन क्यू, यानी पी वाली साइड लेनी होती है, उस पी वाली साइड को सॉल्व करना होता है और जो हमारे पास रिजल्ट आना चाहिए वो क्यू वाला आना चाहिए रिजल्ट। तो ये direct proof कहलाता है। किस तरह से, यानी ये एग्जाम्पल दी गई है, देखें एग्जाम्पल में कहा गया if n is odd then n square is odd, यानी इसमें हाइपोथीसिस क्या हमने अज्यूम किया पी जो है वो n is odd, कि इफ एन इज ऑड, अगर एन ऑड है तो रिजल्ट कंक्लूजन क्या होगी, एन स्क्वायर भी ऑड होगा। हमने इसी को proof करना है। आइए देखते हैं कि यह proof कैसे होगा। अब ये जो है ना n is odd, हम कह चुके हैं p हमारे पास, यहाँ पे मैं लिख देता हूं इस तरह से लिख देते हैं, ये इधर ऊपर लिख लेते हैं इसके, ये p है हमारे पास और एन स्क्वायर क्यू है। हमने करना क्या है, हमने p वाले पोर्शन से स्टार्ट करना है और जो रिजल्ट आना चाहिए ना वो q आना चाहिए, यानी q क्या है, एन स्क्वायर इज ऑड, कि यानी एन स्क्वायर जो है वो हमने शो करना है कि वो ऑड है। अब देखें किस तरह से p is p हमने कह लिया n is odd, तो अब n is odd हमने तो कहा जो भी ऑड है उसको ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। n is odd का मतलब n is equal to, for example मैं कहता हूं टू के प्लस वन, यानी कि मैं k की कोई भी वैल्यू डाल दूं रिजल्ट तो ऑड ही आएगा, इसका मतलब n is odd.
अगर मैं इस n की वैल्यू को q की वैल्यू में पुट कर देता हूं, q क्या है, n स्क्वायर, ठीक है, तो मेरे पास n स्क्वायर क्या हो जाएगा, इस तरह से मैं अगर n स्क्वायर करता हूं इसको तो ये मेरे पास आ जाएगा टू के प्लस वन का स्क्वायर। अगर इसका स्क्वायर ले लें तो मेरे पास जो आंसर है वो आ जाएगा four k square plus four k plus one. यहां पे अगर अब मैं अपनी आसानी के लिए टू कॉमन ले लेता हूं तो मेरे पास क्या पोर्शन बच जाएगा, यहां पे हो जाएगा two k square plus two k plus one. तो अगर ये जो टू के स्क्वायर है मैं इसको किसी एक सिंगल जो है वो इंटीजर से रिप्रेजेंट कर दूं, यानी ये टू के साथ फॉर एग्जांपल मैं इसको कह देता हूं, मैं इसको एम से रिप्रेजेंट कर देता हूं फॉर एग्जांपल, तो अब ये किस तरह से बन जाएगा टू एम प्लस वन। अगर आप इसमें m में कोई भी अब वैल्यू पुट करें इंटीजर की तो रिजल्ट हमेशा ऑड आएगा। तो यानी ये हम एन स्क्वायर को सॉल्व कर रहे थे तो हमारे पास ये क्या हो जाएगा, एन स्क्वायर, देखें यहाँ पे कोई भी वैल्यू डालें तो क्या रिजल्ट आएगा, हमेशा ऑड आएगा, ठीक है, हमेशा रिजल्ट ऑड आएगा। तो हमने भी यही प्रूफ करना था, पी से स्टार्ट किया, पी था n is odd, n is odd, यहां से पी से हमने स्टार्ट किया और जो हमारे पास कंक्लूजन जो रिजल्ट आया वो आ गया n square is odd. Proof भी यही करना था, एन स्क्वायर इज ऑड। तो ये बेसिकली direct proof को इस तरह से प्रूफ किया जाता है। इसकी एक और एग्जांपल देख लेते हैं। अगर आप देखें तो यहां पे भी ये ऐसे ही प्रूफ किया गया, n equal to two k plus one ले लिया, वैल्यू पुट की, उधर से कॉमन लिया और लिख दिया n square can be written in form it is, ये देखें ऑड हमारे पास आ गया। हमने इसको एक सिंगल जो है उसके साथ इंटीजर के साथ, या कह लें एक सिंगल आप कह लें कि वेरिएबल के साथ उसको हमने चेंज कर दिया। वेरिएबल मैं इसलिए वर्ड यूज कर रहा हूं क्योंकि एम में हम कोई भी वैल्यू पुट कर सकते हैं इंटीजर की, तो हमारे पास जो रिजल्ट आएगा वो अब ऑड आएगा। ये तो हमने इसको सॉल्व कर लिया, इस फॉर्म में ले गए। अगर आप इसके अंदर भी पुट करें ना, के के अंदर कोई भी वैल्यू इंटीजर की रख लें, सॉल्व करें तो रिजल्ट ऑड ही आएगा। ये हमने अपनी आसानी के लिए, ये हमने अपनी आसानी के लिए उसकी रिप्रेजेंटेशन के लिए इसको इस तरह से कर दिया टू एम प्लस वन, क्योंकि हमने स्टार्ट में डिफाइन किया था कि जो ऑड होता है उसको हम इस तरह से जनरलाइज रिप्रेजेंट कर देते हैं। और लाजमी नहीं कि मैंने यहाँ पे एम लिखा है तो एम ही होगा, आप जे के आई कुछ भी यहाँ पे लिख सकते हैं रिप्रेजेंटेशन के लिए। तो इसकी एक और एग्जांपल देखते हैं इसी कॉन्सेप्ट को मजीद स्ट्रेंथन करने के लिए। Give direct proof of the statement the product of two odd integer is odd. अब कह रहे हैं direct proof करना है, यानी वही करना है, हमने पी से स्टार्ट होना है और जो उसको सॉल्व करना है और रिजल्ट हमारे पास ये आना चाहिए जो क्यू वाला है। तो प्रोडक्ट ऑफ टू इंटीजर यानी ये हमारे पास पी है, प्रोडक्ट ऑफ टू इंटीजर क्या होगा, रिजल्ट ऑड होगा। क्यू क्या है, रिजल्ट ऑड होना चाहिए हमारे पास। तो अब टू इंटीजर फॉर एग्जांपल मैं कहता हूं मेरे पास इंटीजर है, आ, मैं इस तरह से लिख लेता हूं, टू ऑड इंटीजर है ना, ए इक्वल टू मैं कर लेता हूं टू एम प्लस वन, ऑड को ऐसे ही रिप्रेजेंट करते हैं। एक और इंटीजर ले लेता हूं बी, B equal to मैं कर लेता हूं टू एन प्लस वन, वो m कर दिया, ये n कर दिया, ठीक है। इनका अगर मैं प्रोडक्ट करूं, प्रोडक्ट का क्या मतलब है, टू एम प्लस वन और टू एन प्लस वन को मल्टीप्लाई कर रहा है, यानी मैं यहाँ पे लिख लेता हूं ताकि थोड़ा आसान हो जाए समझना भी। टू एम प्लस वन मैंने ये लिख लिया और टू एन प्लस वन मैंने ये लिख लिया, ठीक है। इनका प्रोडक्ट हमारे पास ऑड आना चाहिए। अब अगर मैं इनका प्रोडक्ट लेता हूं तो वो क्या आ जाएगा, वो हो जाएगा four m n plus two m हो जाएगा plus two n plus one, ठीक है। ये मेरे पास आ जाएगा जब मैं इसका प्रोडक्ट लूंगा। अब अगर मैं यहां से कहता हूं टू कॉमन ले लेता हूं, टू कॉमन ले लूं तो मेरे पास क्या बच जाएगा, टू एम एन आ जाएगा यहां पे प्लस एम प्लस एन, यहाँ पे वन ऐसे ही रहने देते हैं। तो अब देखें अगर मैं ये जो ब्रैकेट में जो चीज है इसको किसी सिंगल वेरिएबल फॉर एग्जांपल के से रिप्लेस कर देता हूं तो मेरे पास जो रिजल्टिंग स्टेटमेंट है वो तो आ जाएगा टू के प्लस वन। अब आप इस के में कोई भी वैल्यू पुट कर लें, रिजल्ट तो हमेशा ऑड होगा। तो हम यही प्रूफ करना चाह रहे थे कि product of two odd integer, हमने टू ऑड इंटीजर लिए, उनका प्रोडक्ट लिया, जो रिजल्ट है वो ऑड होना था और वो देखें ऑड ही आ रहा है टू के प्लस वन, वो ऑड होगा। तो ये हमारा direct proof कहलाता है। इसी तरह से ये सारा लिखा भी गया है, जिस तरह हमने किया उसको मल्टीप्लाई और बाकी करके two n plus one, two m plus one, वहां पे एक्स और वाई से रिप्रेजेंट किया गया। ये बेसिकली बुक के अंदर आपको डिस्क्रीट स्ट्रक्चर की जो रोजन की बुक है उसके सेक्शन 1.6 के अंदर सेवंथ एडिशन में जो है लास्ट सेक्शन है लॉजिक वाले चैप्टर का, वहां पे मिलेंगे। ये कुछ एक्सरसाइज के क्वेश्चन भी हैं, कुछ एग्जाम्पल में भी सॉल्व किए आपको मिल जाएंगे। तो बेसिक इसका कॉन्सेप्ट यही है जो हमारा direct proof है उसका। नेक्स्ट हम बात करते हैं indirect proof की, जिसको proof by contraposition भी कहा जाता है। Indirect proof में हम क्या चीज प्रूफ करते हैं कि हमारे पास P और Q दिया गया होता है, इस तरह से P Q दिया गया होता है, लेकिन हमने क्या करना होता है, हमने ये चीज प्रूफ करनी होती है negation Q implication negation P, यानी जो भी हमें स्टेटमेंट में इंप्लीकेशन वाली स्टेटमेंट में Q दिया जाएगा हम उसको निगेशन Q करेंगे, यानी उसका नेगेटिव करने के बाद उसको स्टार्ट करेंगे और उससे जो रिजल्ट आएगा वो हम निगेशन P को प्रूफ करेंगे, यानी जो P दिया जाएगा उसका जो ऑपोजिट होगा निगेशन P, वो हमारे पास रिजल्ट आना चाहिए। किस तरह से इसको एक एग्जांपल से समझते हैं कि यहां पे एग्जांपल दी गई give indirect proof, indirect proof या proof by contraposition of the theorem, if three n plus two is odd then n is odd, ठीक है। यहां पे आइडिया में यही चीज लिखी गई है कि हमने इसको निगेशन करना है, लेकिन हम एग्जांपल सॉल्व करते हैं वहां से इसको क्लियर करते हैं इस चीज को। लेकिन स्टेटमेंट क्या है, if three n plus two is odd, यानी ये हमारे पास P है, then n is odd, ये हमारे पास Q है। हमने कहा कि हमने इनडायरेक्ट में या कॉन्ट्रापोजिशन में क्या करना है, हमने करना है negation Q implication negation P, ठीक है। अब आप देखें निगेशन Q, Q तो है n is odd, तो निगेशन Q क्या होगा, निगेशन Q होगा n is even, ठीक है, n is even, मैं यहां पे लिख देता हूं n is even, ठीक है, इस तरह से हम लिख लेते हैं n is even.
ठीक है, ये अब n इज इवन का क्या मतलब, n इज इवन का मतलब कि हम कह सकते हैं n इक्वल टू टू के होगा, n इक्वल टू टू के, n इज इवन है ना, अगर मैं कहूं n इक्वल टू टू के तो इसमें k में कोई भी इंटीजर पुट करें रिजल्ट तो इवन ही आएगा। ये हमने निगेशन q बना लिया। अब हमने इस निगेशन q को लेके चलना है और जो कंक्लूजन जो रिजल्ट आना चाहिए वो निगेशन p आना चाहिए। अब देखिए p क्या है, three n plus two is odd, negation p क्या होगा, निगेशन p यही होगा ना, three n plus two is even. तो हमने अब प्रूफ क्या करना है, three n plus two is even. तो अब देखें यहां पे है ना थ्री एन प्लस टू मैं लिख देता हूं जी, थ्री एन प्लस टू, हमने इसको प्रूव करना है कि थ्री एन प्लस टू इवन है, यहां पे दिया गया है ऑड, हमने निगेशन पी करना है, इसको हमने क्या करना है, हमने इसको इवन प्रूव करना है। अब मैं n three n plus two equal to क्या होगा, n की वैल्यू तो टू के है, देखिए हमने फाइंड की हुई है, तो मैं यहां कर लेता हूं। आप फाइंड नहीं की बल्कि आप कह लें कि जर्नल उसका है वो, अ, अ, फॉर्मूला जो हमने कहा कि देखा कि इवन को हम इस तरह से रिप्रेजेंटेशन कर सकते हैं। थ्री इंटू टू के मैं कर देता हूं, थ्री इंटू टू के और ये प्लस टू, ठीक है, ये मेरे पास क्या हो जाएगा सिक्स के प्लस टू, मल्टीप्लाई अगर करते हैं सिक्स के प्लस टू बन जाता है। मैं यहां पे इस तरह करता हूं, टू कॉमन ले लेता हूं, टू कॉमन ले लिया तो मेरे पास हो गया थ्री के प्लस वन। अब ये देखें मैं यहाँ पे इसको सिंगल किसी भी उसके साथ वेरिएबल के साथ चेंज कर देता हूँ, मसलन टू को मैंने कर दिया एम, इसको सारे को पोर्शन को एम के साथ चेंज कर दिया टू एम। अब आप कोई भी चीज टू के साथ एम कोई भी इंटीजर डालें रिजल्ट तो हमेशा इवन आएगा। अगर अब देखें अगर ये हम कॉमन नहीं भी लेते हैं ना, हम इसको इस तरह से भी अगर करना करें तो भी रिजल्ट इवन ही आएगा। ये हम जनरल फॉर्म इसलिए बना लेते हैं क्योंकि हमने स्टार्ट में कहा था प्रूफ करने से पहले कि उसको इस तरह से जनरल फॉर्म में लिख देते हैं हम। तो अब देखें, ये देखें थ्री एन प्लस टू को सॉल्व कर रहे थे, वो आ गया two m, three n plus two क्या हो गया, इवन हो गया। हमें यहां पे दिया गया था three n plus two is odd, हमने क्या करना था, हमने उसका निगेशन पी प्रूफ करना था, यानी हमने कहना था three n plus two is even. तो आप देख लें थ्री एन प्लस टू का रिजल्ट क्या आ रहा है टू एम, तो ये तो इवन हो गया, यानी वाली ये वाली स्टेटमेंट हमने प्रूफ कर दी। इसको हम बोलते हैं indirect proof. ये इसी तरह से किया गया है यहां पे भी कि वैल्यूज पुट कर दी गई उसमें और एंड पे बता दिया गया कि वो जो है इवन हो गया। एक और example, proof if n equal to a b where a and b, prove if n equal to a and b where a and b are positive integer then a is less than equal to under root n और b is less than equal to under root n। ठीक है, हमने इसको प्रूफ कैसे करना है, प्रूफ इनडायरेक्ट करना है। ये भी हमारा प्रूफ बाय कॉन्ट्रापोजिशन ही है। मैं यहां पे आई एन डी लिख देता हूं ताकि आपको याद रहे कि ये भी इनडायरेक्ट है। ठीक है, ये इनडायरेक्ट है। अब देखिए यहां पे हमने क्या करना है, इनडायरेक्ट में क्या हम करते हैं, स्टेट ये चीज याद रखनी, निगेशन क्यू इंप्लीकेशन निगेशन P, ठीक है। निगेशन Q हमारे पास क्या, पहली चीज क्या होती है हमारे पास, ये पहली चीज दी इफ वाला पोर्शन, ये पहली चीज है P, ये दूसरी चीज है हमारे पास Q। हमने सेकंड पोर्शन को पहले लेना है, उसको निगेशन करना है, ठीक है। अब निगेशन कैसे होगा, यहां पे लिखा है a is less than equal to under root n और b is less than equal to n। इसका निगेशन क्या होगा, हम निगेशन यही कह सकते हैं ना, a is greater than under root n and b is greater than under root n। क्योंकि देखिए यहां पे लेस देन और इक्वल टू तो कह दिया था, हम ना लेस कह सकते हैं ना इक्वल कह सकते हैं, हम ग्रेटर तो कह सकते हैं ना, तो हमने इसको इस तरह से कर दिया। अब इसके बाद हमने यहां पे अब क्या करना है, प्रूफ में जिस तरह मैंने लिखा ना, हमने निगेशन क्यू करना था, ये हमने निगेशन क्यू इसका बना दिया है, आप कह लें ये हमने इसका निगेशन क्यू कर दिया है। हमने इसी निगेशन क्यू को सॉल्व करना है और ये चीज प्रूव करनी है, यानी कंक्लूजन ये आना चाहिए निगेशन पी, यानी पी है n equal to a b, negation P क्या होगा, n is not equal to a b, n is not equal to a b। हमने इस रिजल्ट तक पहुंचना है, ठीक है, ये कंक्लूड करना है। अब देखें अगर मैं कहता हूं इनको हम मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये इस दोनों चीजों के दरमियान में एंड का साइन है, हम इस तरह से करते हैं a is greater than n और b is greater than under root n, दोनों साइड पे अंडर रूट n है, ये इस तरह से कर लेते हैं। मैं असल में ये पॉइंटर यूज कर रहा हूं तो ये थोड़ा सा साइन वगैरह को देख लीजिएगा, ये ग्रेटर का साइन है। अगर मैं इनको मल्टीप्लाई करता हूं तो मेरे पास क्या आ, आ जाएगा, मेरे पास तो आ जाएगा a b greater than under root n into under root n हो जाएगा a b is greater than n। तो आप देखें हमने तो ये कहा था कि p जो था n equal to a b और प्रूव करना था हमने n is not equal to a b negation p, तो आप देखें वही चीज प्रूव होगी। अब n is a b is greater than n, या आप कह लें n is less than a b है, तो not equal to a, a, a b के इक्वल टू नहीं है ये, तो यही चीज हमने प्रूव करनी थी। आ, इसी को यहाँ पे ये थ्योरेटिकल भी सारा आ, किया गया है, लिखा गया है किसी तरह से, और ये एंड पे भी देखें बताया गया a b is greater than, वो उसको कर दिया उन्होंने एन, तो वो के वो एन से बड़ा है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है जी proof by contradiction. Contradiction के अंदर हम क्या करते हैं, कॉन्ट्राडिक्शन में ना हम निगेशन क्यू, जो भी हमारे पास पी और क्यू दिया गया होता है, हम क्यू वाली स्टेटमेंट लेते हैं, उसको हम निगेट करते हैं, निगेट करने के बाद सॉल्व करते हैं और फिर हम बताते हैं कि देखें जो पी की वैल्यू है वो और थी, जो हमारा रिजल्ट आ रहा है वो और है, इन दोनों वैल्यू में हमने शो ये करना होता है कि कंट्राडिक्शन पाई जा रही है। कॉन्ट्राडिक्शन के जो स्टेटमेंट में वैल्यू दी गई है वो और है और जो रिजल्टेंट वैल्यू है वो और है। इस चीज को हम कह देते हैं proof by contradiction. इसको भी एक एग्जांपल से समझ लेते हैं। लेकिन लिखा हुआ show by contradiction that if n plus two, three n plus two is odd then n is odd, यानी ये मेरे पास पी है और ये क्यू है, ठीक है। हमने क्या करना है, हमने निगेशन क्यू को करना है। निगेशन क्यू, निगेशन क्यू क्या होगा इसके अंदर, निगेशन क्यू होगा एन इज इवन, ठीक है, एन इज ऑड था ना, निगेशन क्यू होगा एन इज इवन।
इस तरह से इसको लिख देते हैं n इज इवन। अगर n इज इवन है तो मैं कह सकता हूं n इक्वल टू टू के, ये तो जनरल है ना, हम कह सकते हैं n इक्वल टू टू के। अब अगर इसी टू के को मैं p के अंदर पुट करूं, यानी थ्री एन प्लस टू, ये है हमारे पास थ्री एन प्लस टू, ठीक है, इस थ्री एन प्लस टू के अंदर मैं n की वैल्यू पुट कर देता हूं तो वो क्या बन जाएगा हमारे पास, थ्री इंटू टू के प्लस टू, ठीक है। तो ये अगर इसको मैं सॉल्व करूं तो क्या हो जाएगा, सिक्स के प्लस टू। मैं यहां पे टू कॉमन ले लेता हूं तो मेरे पास आ जाएगा थ्री के प्लस वन। इसको मैं हमेशा जिस तरह हम पहले करते हैं किसी सिंगल हम वेरिएबल से रिप्लेस कर देते हैं, फॉर एग्जांपल m से, तो रिजल्ट आ गया टू एम। यही कंट्राडिक्शन है। देखें वहां पे था if n plus two is odd then n is odd, हमने क्या कहा, हमने कहा नहीं n इज इवन, हमने निगेशन क्यू किया n is even, even value ली और उसका जो फाइंड आउट किया, फाइंड आउट करके जब इसमें p में पुट किया तो अब देखें थ्री एन प्लस टू क्या आ रहा है, इवन, यहां पे तो था three n plus two is odd. तो इस चीज को कंट्राडिक्शन कहते हैं। अब हम कहते हैं यहाँ पे कंट्राडिक्शन आ रही है। कंट्राडिक्शन क्या है कि दिया हुआ है three n plus two is odd, लेकिन हमने जब सॉल्व किया तो हमने कहा three n plus two is even. तो इसको हम सिंपली कहते हैं जी proof by contradiction. यहाँ पे इसको सॉल्व भी किया गया है इसी तरह से। अब वो देखें एंड पे टू एम थ्री के जो भी था उसका कॉमन लेके और वो कह दिया three n plus two is even which is contradict the given statement. Contradict का मतलब यहां पे इसकी कॉन्ट्राडिक्शन हो गई कि पहले था three n plus two is odd, लेकिन हमारा थ्री एन प्लस टू जो है वो इवन आ रहा है, तो ये कॉन्ट्राडिक्शन कहलाती है। याद रखना है कॉन्ट्राडिक्शन में निगेशन क्यू, निगेशन क्यू से आपने सॉल्व करना है। जिस तरह इसकी डेफिनेशन में बताया भी गया था, we assume Q is false. Q is false का मतलब कि negation Q is true. Negation Q का क्या मतलब कि हमने निगेशन क्यू को लेकर चलना है। ये अज्यूम किया, ये क्यू है ना, क्यू फॉल्स है, अज्यूम क्या करना है, निगेशन क्यू सही स्टेटमेंट है। निगेशन क्यू इज ट्रू का मतलब ये सही स्टेटमेंट है। निगेशन क्यू क्या होगा, एन इज ऑड है तो एन इज इवन होगा, हमने उसी तरह से उसको प्रूफ कर दिया कि इसी तरह इसकी ये भी एक एग्जांपल हमारी एक्सरसाइज का ही क्वेश्चन है, एक स्टेटमेंट दी गई, उसको कहा प्रूफ करें, proof by contraposition और कॉन्ट्राडिक्शन। अब आप दोनों प्रूफ कर सकते हैं, हमने examples भी देखी, contrapposition यानी हमारा indirect proof और contradiction में हमने देख लिया। अब क्या करेंगे, जो हमने अभी पहले एग्जांपल की है ना contradiction, ये उसका ऑपोजिट है। ये आप हमारे कह लें एक स्टेटमेंट है, ये हमारे पास पी है और ये क्यू है। हमने हम कहा निगेशन क्यू करना है, यानी हम तो अब देखें हम जब सपोज करेंगे निगेशन क्यू क्या होगा, एन इज ऑड, तो एन इज ऑड का मतलब n equal to two k plus one, ठीक है, टू के प्लस वन। अगर हम इसको इसमें पुट कर दें एन की वैल्यू को, ये थ्री एन प्लस टू में, तो वो क्या हो जाएगा, थ्री इंटू एन की वैल्यू क्या है, टू के प्लस वन और ये प्लस टू, ठीक है। अब इसको अगर हम मजीद सॉल्व करें तो वो हो जाएगा सिक्स के प्लस थ्री plus two, हमारे पास ये चीज़ आ जाएगी। इसी तरह से अगर आप इसको, इसमें कोई भी वैल्यू, कोई भी आप इसमें पुट करके देखेंगे ना इंटीजर के की जगह पे, तो आप देखिएगा रिजल्ट आपके पास हमेशा ऑड आएगा, ठीक है। यानी मैं अगर इसको और सिंप्लीफाई करूं, मैं यहां से थ्री कॉमन लेता हूं, मैं कर देता हूं टू के प्लस वन प्लस टू, ठीक है। आप यहाँ पे कोई भी चीज पुट करके देख लें, आपके पास रिजल्ट हमेशा ऑड ही आएगा। तो यही इस चीज की कंट्राडिक्शन है कि यहाँ पे कहा था three n plus two is even, हमारे पास हमेशा ऑड आ रहा है, तो इसको कहते हैं proof by contradiction. तो उम्मीद है ये आज के जो हमने proofs देखे, direct proof देखा, proof by contradiction देखा और contraposition देखा जिसको इनडायरेक्ट भी कहते हैं, ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा। बुक में इसकी काफी ज्यादा examples भी दी गई हैं और एक्सरसाइज के अंदर क्वेश्चन भी हैं, आप अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए उनको सॉल्व करके देखिएगा। तो उम्मीद है कि ये कॉन्सेप्ट आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। Thank you very much.